लो रिस्पेक्टेड व्यूअर, मैं आप सभी का स्वागत करता हूं अपने चैनल hpkalerts में। तो department of technical education job in HP, तो डिपार्टमेंट ऑफ टेक्निकल एजुकेशन में यह जॉब निकली है। तो fifth pass, eighth pass, twelfth pass के लिए यह जॉब निकली है जो कि हिमाचल में रहने वाली है और इसकी टोटल वैकेंसी जो है 44 रहने वाली है। और किन पदों पे यह वैकेंसी रहेगी और कितनी पोस्ट है और क्वालिफिकेशन क्या रहेगी किन पोस्टों के लिए, आपको पूरी जानकारी इस वीडियो में दी जाएगी। तो वीडियो शुरू करने से पहले नमस्कार दोस्तों, मैं आप सभी का स्वागत करता हूं अपने चैनल hpkalerts में, जो कि प्रोवाइड करता है आपको हर छोटी और बड़ी जॉब की नोटिफिकेशन। अगर आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको हर छोटी और बड़ी जॉब की नोटिफिकेशन हर रोज़ मिलती रहे। तो बहुत बुरी खबर सुनने को आ रही है कि टीजीटी आर्ट की परीक्षा जो है रद्द की जाएगी। तो यह हुआ यूँ कि स्टेनोटाइप का पेपर भी शाम को होना था, तो स्टेनोटाइप के पेपर को टीजीटी के पेपर के साथ मिक्स करके जो टीजीटी वाले बच्चे थे उनको स्टेनोटाइप का पेपर दे दिया गया। उन्होंने सॉल्व किया। जब वह क्वेश्चन मैच करने लगे तो जो क्वेश्चन थे वह स्टेनोटाइपिस्ट के क्वेश्चन थे क्वेश्चन पेपर में। तो इस यह बड़ी भूल जो है हमारे हिमाचल प्रदेश स्टाफ सिलेक्शन बोर्ड के कर्मचारियों द्वारा हुई है। तो इसको बोल जा, बोला जा सकता है कि यह हिमाचल प्रदेश स्टाफ सिलेक्शन बोर्ड के फेलियर से यह हुआ है। वीडियो को शुरू करते हैं जॉब की। तो टोटल वैकेंसी जो है 44 रहने वाली है, जिसमें जो पीएन के पद भरे जाएंगे, जो पीएन के पद रहेंगे वह 4 रहेंगे और एससी के लिए 1 रहेगा और अनरिजर्व्ड के लिए 1 रहेगा और एससी आईआरडीपी के लिए 1 रहेगा और ओबीसी के लिए एक एक रहेगा। तो क्वालिफिकेशन इसके लिए मांगी गई है वह टेंथ पास मांगी गई है और सैलरी आपको डेली वेजेस पे दी जाएगी जो कि दो सौ पचास रुपये पर डे दी जाएगी। और अगली जो पोस्ट है वह लैब अटेंडेंट की रहने वाली है, जिसके लिए पद पदों की संख्या जो है वह 2 है और अनरिजर्व के लिए 1 रहेगी और E W S economic weaker section के लिए 1 रहेगी और क्वालिफिकेशन इसके लिए एट्थ पास मांगी गई है और सैलरी आपको डेली वेजेस पे दी जाएगी, दो सौ पचास रुपये पर डे दी जाएगी। और अगली जो पोस्ट है वह स्टोर अटेंडेंट की रहने वाली है, जिसके लिए एक ही पद भरा जाएगा और क्वालिफिकेशन इसके लिए एट्थ पास मांगी गई है और सैलरी आपको डेली बेसिस पे दी जाएगी दो सौ पचास रुपये पर डे। और अगली जो पोस्ट है चौकीदार की है और चौकीदार के बहुत सारे पद हैं, जो पदों की संख्या है वह ट्वेंटी सिक्स है और अनरिजर्व जो रहेंगे वह दस पद रहेंगे और ई डब्ल्यू एस के लिए तीन पद रहेगा और अनरिजर्व्ड के लिए एक पद रहेगा और एस सी के लिए सिक्स पद रहेंगे और ओबीसी के लिए चार पद रहेंगे और ओबीसी आईआरडीपी के लिए एक पद रहेगा और इसके लिए भी क्वालिफिकेशन एट्थ पास मांगी गई है और सैलरी आपको डेली बेसिस पे दी जाएगी और दो सौ पचास रुपये पर डे दिया जाएगा। और अगले जो पोस्ट है वो माली की रहने वाली है और पदों की संख्या आठ रहने वाली है और अनरिजर्व्ड के लिए दो रहने वाली है, ई डब्ल्यू एस के लिए एक रहने वाली है और ओबीसी के लिए तीन रहने वाली है और ओबीसी आईआरडीपी के लिए एक रहने वाली है। और जो माली के लिए क्वालिफिकेशन मांगी गई है वह फिफ्थ पास मांगी गई है और सैलरी आपको डेली वेजेस पे दी जाएगी दो सौ पचास रुपये पर डे दी जा, दिया जाएगा और एज कंसीडर की जाएगी एक एक दो हज़ार बीस तक कंसीडर की जाएगी, जिसमें मिनिमम एज आपकी अठारह होनी चाहिए और मैक्सिमम एज आपकी फोर्टी फाइव होनी चाहिए। तो यह इसका आवेदन जो है आपको ऑफलाइन करना होगा और लास्ट डेट जो है वह दस एक दो हज़ार इक्कीस रहने वाली है और इसकी जो लास्ट डेट है ट्राइबल एरिया के लिए वह सताईस एक दो हज़ार इक्कीस रहने वाली है। अगर आपको इसका ऑफिशियल पीडीएफ डाउनलोड करना है तो उस पीडीएफ का लिंक जो है मैं आपको हमेशा की तरह डिस्क्रिप्शन पे दे दूंगा, आप हमारी साइट से जाकर इसको डाउनलोड कर सकते हैं।